थोड़े से बादल चाहे जरूर है रह उनका काला जरूर है लेकिन ये फीका नहीं करेंगे टीम के खिलाडियों का जोश एक दम मुर्दल है ये पेच फ्लाट अज रोड तो बोलर्स का तो होगा यहां ना आज सिक्का किसके पक्ष में गिरेगा है जिस्दकॉल से भी महारत हासिल कर ली है इस लेक ग्लांस के फील्डर और गेंदवास का अच्छा ताल मेल बढ़िया थ्रोड करारा स्वीप शॉट् फील्डर का बढ़िया थ्रोड एक डंस टंस के ऊपर जोरदार अपील फील्डिंग यूनिट से लेकिन अंपायर ने फैसला दिया बल्ले बास के पक्ष में नाट अट इसे कहते हैं संभल कर खेलना दो रंस के साथ संभाल रहें अपनी टीम को अंसाइड की दिशा में फ्लिक किया रन बटो रहें फील्डर की अच्छी बहुत ही प्रभावशाली है यह मीडियम पेस गेंद बास यह चौका नहीं यह संदेश है कि यहां गेंद डालोगे तो बांटरी से उठा कर लाओगे गेंद को जिसका हम सब को बेसबरी से था इंतजार वो घड़ी आई ही गई लग गया चौका बल्ले बास को थोड़ा क्रैम्प किया एक और डाट बॉल गेंद बास की और यह गई चार के पाद अंडरस्टैन्डिंग तो अच्छी की ही लेकिन उससे भी वहतर भागने की गती ऐसा लगता है डाईव लगानी पड़ेगी अगर विकेट बचानी है तो और इस सिनिंग की पहली विकेट गेंद बास के नाम यह बात तो तैह है कि आज गेंद बास प्रविलियन मुस्कुराते हुए जाएंगे फ़ड़ा साइन को संभल के खेल कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है जाएंगे जाएंगे लाएंगे। जाएंगे से प्र। ने मीडिय है ये नेल बाइटिंग मुकाबला अंथ के बिलकुल करीब आखरी ओवर निरनायक ओवर फिल्डिंग यूनिट का बढ़िया प्रदर्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा बढ़िया गेन कोई रन नहीं पलक जपकते गेंद निकल जाती लेकिन जपते हैं ये गेंद की तरफ रोक लिया है चौका हर डॉट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ कि रागिंग शॉट अध्भुट अविश्वस निये शॉट इस बन्लेबास का गेंदबास को छकाया छका लगाए कलाईयों का कलाकार है ये खिलाडी पैरोबे अगर डालोगे गेंद तो रन भोटोरेगा ये फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो खेल अपने अंतिम पड़ाव पर खूब सूरत ये शॉट महीं सीदी दरार उसमें से बटो लिये है पूरे चाह और क्रीस पे खड़े बल्लेबास के लिए है अब ये फ्री हेट बूम ये गेंद गई है दूर पोसो दूर देकर बल्ला घूमा स्टेडियम जूमा टीम टीम मार जाएगी बाजी जीतने वाली टीम को बढ़ाई लेकर तारीफ करनी होगी जिस जजबे के साथ लड़ी है वो टीम जो अंति में मैच हाद है कमाल की स्ट्राइकिंग देखी आज हमने इस बल्लेबास के बल्ले से और इसमें कोई शक नहीं कि मैन ओ दो मैच का खिताब इनकी जोली में मुझे पूरी उमीद है कि आज मौसम की वज़ा से खेल में खलल पड़ेगा नहीं पिछ बिल्कुल हरी है लेकिन रंज से भरी है अगर आपने थोड़ा सा क्येरफुली खेला तो बाहर की गेंदों को थोड़ा संभाल कर खेलेंगे तो संभाल लेंगे अपने आपको भी कप्तान तयार है कॉल के लिए हैड या टेल हैड्स चुना है कप्तान ने और हैड्स गेंद बाजी के लिए पिछ अच्छी है और टॉस के विज़ेताओं को ये पता है आगाज अच्छा तो अंजाम अच्छा आज उम्मीद यही है कि सलामी जोड़ी करेंगे अच्छे तरीके से आगाज समय है स्पिन के इंट्रोड़ अच्छा आगाज़ कुमार्ण कलाईयों को मोडा एक और रन बटोरा फील्डर का बढ़िया थ्रो एक दम्स टम्स के उपर कुछ नया करने का प्रयास है साइट चेंज करने का सिगनल दिया अंपायर ने फील्डर का बढ़िया थ्रो एक दम्स टम्स के उपर स्माक कदमों का बहतुरीन इस्तमाल और गेट को भेजा है हवाई यात्राबर यह एक दम श्लॉट में और पार्क की अब पार्किंग लॉट में छे रण बहुत ही खूपसूरत का वर ड्राइव संपूर्ण समर्पानिस फील्डर के द्वारा बढ़िया यह एफट है अब दबाव बढ़ता हुआ बल्ले बाजी की टीम पर स्लाम अब हमें गेंद को भेजा है बहुत दूर भेजा है यह दे कर जाएगी आधा दर्दन रन इस छपके की गूंज बहुत देर तक सुनाई देगी गेंद बाज को आखरी गेंद छे रन बल्ले बाजी टीम के लिए एक बढ़िया ओवर एक्सेलेंट इनिंग्स अगाज अच्छा तो अंजाएगी समय है स्पिन के इंट्रोड़क्शन का शुरुवात कर रहे हैं और स्पिनर के साथ बेटर सेफ दैन सौरी बल्ले बाज जोखिं उठाएगा नहीं डॉट बॉट बॉट बहुत ही साधारन रुनिंग बिट्विकेट्स विकेट गवाया फिल्डिंग यूनिट की मदग के चलते मिली एक बड़ी साधारन बल्ले बाज काटे का मुकाबला कमाल की जीत, जीत के साथ चल पड़ा है इस टीम का आगे की तरफ कारवाँ सामने वाली टीम ने नेस्ता नाबूद कर दिया आपकी टीम को, you have to doff your head कहिए वेल प्लेट और अपने खेल पे भड़ासा और दीजिए माच विन प्रधाशन पूरी तरह से मैंथ को किया अपनी तीम के पक्षमे पनादा माच अवार्ड इन ही के पस थोड़े से बादल चाहे जरूर है, रह उनका काला जरूर है लेकिन ये फीका नहीं करेंगे टीम के खिलाडियों का जोश, they are waiting to go out there बले बाजों, थोड़ा संभल के रहना, दोनों कप्तान अपनी टीम शीट्स के साथ तयार है heads is the call and we've got heads कप्तान ने टॉस जी के बोलिंग का फैसला किया है आधाज अच्छा तो अंजाम अच्छा, आज उम्मीद यही है कि सलाम कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर ये गेंद गई है, स्टैंस के पार, बहुत दूर, छेर रन, कमाल का शॉट स्टैंस में फील्डर नहीं होते, वहीं से मंगवाएं फील्डर की अच्छी है फसी Kstand को अच्छा एफर्ट, और साथया थो भी युम्मूर। बढ़िया जज़्जमेंट तेज रनिंग बढ़िया रंग भटोरा बल्ले बाजों ने हवा में है शॉर्ट फिल्डरों को छोड़ो दर्शकों को भी नहीं लगेगी हवा स्टेडियम के बाहर छे रंग तो वो तूफान से पहले की शांती ही थी छे लगाया बल्ले बाज ने पैक्समन के रिदम को बदलना चाहते हैं साइड बदली है लेकिन क्या भागे बदले का गेंद बाज का चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बाज ओधर स्टम्स गेंद बाजी का फैसला लेकिन क्या पारी ओवर कर पाएंगे ये बल्ले बाज की अब ये शॉट आपको नहीं मिलने वाला प्रिकेट कोचिंग मैनुवल में क्या चुस्ती क्या मुस्तैदी क्या फुर्ती जान जोग दिया इस फील्डर ने कमार सटी गेंड डॉट गेंड फील्डरों गेंद बाज का अच्छा ताल मेल बढ़िया थो अपील में तो दम था लेकिन अंपायर ने नकार दिया ये बात तो तैह है कि आज गेंद बाज पैविलियन मुस्कुराते हुए जाएंगे नहीं गेंड आज पूछेगी कुछ कठिन सवाल लेकिन इन सवालों का जवाद थोड़ासा बदलाव करने की है कोशेश फांस बोलर को बुलाया गया है हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रणिंग बिट्वीन दविकेट्स दो-दो हाथ करने की मंचा से आए है मैदान पर दुक्के के साथ किया है आरम हवा में गेंड स्विंग हुआ गेंड बाज को मिल गए विंग्स बल्ले बाज खत्रे में बल्ले बाज के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश राक रॉकिट की स्पीड से गई है गेंड ये फैंस तक ये शॉट अगर मैंने लगाया होता तो मैं बहुत ही गौर्वान विथ होता फील्डर का बढ़िया थो एक दम्स टम्स के ऊपर जबरदस अपील बल्ले बाज भी असमंज अब ये क्या मीडियम पेसर फटा फट विकेट चटका पाएगा ये होगी देखने लाएक बाद कमाल का शॉट और क्या थी खूप सुजद ये टाइने बूची दूर गई है रॉकेट की तरह जबरदस शॉट है ये छे और छे एक दरजन रन्स दो गेंदो में छे नहीं आठ नहीं दस रंग दीजिए इस शॉट को इतनी दूर गई है ये गेंद सीधा कारपार्ट में जाके लैंड हुई होगी ये आउट करार दिया है अमपायर में पैस्मन को बिल्कुल सहमती नहीं है अमपायर के इस डिसीजन से तो चल पड़े है तीसरे अमपायर की तरह पैस्मन ने डिसाइड किया है कि डिसीजन को रिव्यू करेंगे तीसरे अमपायर की तो किया है इंवल्ड अपील को नकार दिया है अमपायर ने नौट आउट करार दिया है बड़ी आगे कोई रन नहीं इस गेंद को पढ़ने में पूरी तरहां से असमर्थ बल्ले बास सठीक लाइन सठीक लेंथ कठिन सवाल बल्ले बास के पास नहीं था जवाब थोड़ा सा हिले थोड़ा सा डुले और गेंद को लेक साइड की तरफ हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बड़िया रनिंग बिट्वीन दविकेट्स बहुत ही महंगा ओवर और गेंद बाज निराश कप्तान ने गेंद दी है ओफ स्पिनर को विकेट की है मन्शा क्या उस पे खरे उतरेंगे गेंद बाज स्वच भारत अभियान का ब्रैंड अम्बैसडर बना दीजिए इनको किसी को मिली जीत किसी को मिली हार मुकाबला देखें तो रहा ये बहुत ही क्लोजली कॉंटेस्टेट केम जीतने वाली टीम को बहुत सारी शुकामना है ऐसा लगा एक समय की आसान सी जीत मिलेगी टीम को गेंद के साथ मैच को पल्टा, बैट के साथ मैच को लब्टा, इसे कहते हैं कि टू आल राउंड पर्फॉर्मेंस, मैंनो दे मैच इनी को मिलेगा अज वेदर फोर्कास्ट उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन टीम्स का मौराल बहुत बढ़िया है, संघर्श के लिए तयार हैं दोनों टीम्स, एक दम मुर्दल है ये पिच, फ्लाट ऐस रोड, तो बोलर्स का तो होगा यहां नाइट में, थोड़े से डराम, तॉस का समय हो ग सब्सक्राइब करेंगे कि पिच से थोड़ी सी मदद में, अब इन्हें सिरफ अपने बेसिक्स के साथ, कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है, करेंगे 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 करें पनले बास के गेर जाके लगी है शरीर पर थोड़ा सा जज्जमेंट एरर ओवर स्ट्रेपिंग यानि की ओवर में एक्स्ट्रा बाल नो बाल बिसाइड की है अंपर समय है गेंद को दर्शक दीरगा में भेजने का फ्री हिट का टाइम पाउंदी से थोड़ा पहले ही पड़ा टपा मिलेगा चौका अंडस्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती स्लैम, चाबू, कॉपी बुक, छे रन अब ज्यादा नहीं होगी सिंगल से बात चीट छे जड़ दिया बल लेबाज नहीं कहने को तो छे रन हैं लेकिन लंबाई देके शॉट की तो मिलने चाहिए आठिया तस पहला सेर तो दूसरा सवा सेर, दो लगा तार सिक्सिस ये बात तो तह है कि इंके कोच ने नहीं सिखाया होगा इनको ये शॉट बड़िया जज़बेंट, तेज रनिंग उटसाह भी है, विश्वास भी है, विकेट बिलने की आस भी है लेकिन अमपायर ने कहा, नॉट आउट खूपसूरत टाइमिंग, जबर्दस शॉट गेंद के नीचे आए और बहुत पीछे भेजा, छे रन के साथ ओवर किया सवा बहुत महंगा ओवर, और महंगा ही पड़ेगा ये गेंद बाजी यूनिट को एक्सलेंट इनिंग्स नई गेंद आज पूछेगी, कुछ कठिन सवा कप्तान ने मीडियम पेसर को गुलाया है अटैक पर चीते को पीछे छोड़ दे, इतनी तेज भागा ये बल्ले फूर्टी से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो थोड़ा नाजुक हातों से खेला ओन साइट की दिशा में और कितना आसान बना देते हैं ये बैटिंग को दो रन से अपनी गाड़ी को आगे बढ़ाया है थोड़ा सा परिशान किया है गेंदवास को अब यहां तो भागने की भी ज़रूरत नहीं है बॉल को ध्यान से देखा और बढ़िया स्वीप का किया एक्जिक्यूशन अंडरस्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती गोलर को अलविदा कहा है चौके के साथ बहुत ही महंगा ओवर्ड लेकिन लगा ऐसे जैसे रन सस्ते में बट रहे हूँ विकेट की है तलाश और स्पिनर को दी गई है गेंड क्या वो विकेट चटका रंस पर लगाना चाहते हैं लगाम तो गेंड थमाई है लेकिस्पिनर को यह आउट करार दिया है अंपायर ने पैक्समेन को बिल्कुल सहमती नहीं है अंपायर के इस डिसीजन से तो चल पड़े है तीसरे अंपायर की तरफ पैक्समेन मांगने वाला है ड्रिव्यू रफर करेंगे इस डिसीजन को सटीक लाइन सटीक लेंथ कठिन सवाल नहीं था जवाब लेक बिफोर दस स्टप्स किसी को मिली जीत किसी को मिली हार मुकाबला देखें तो रहा ये बहुत ही क्लोजली कौंटेस्टेट गेम जीतने वाली टीम को बहुत सारी शुबकामना है सामने वाली टीम में नेस्दा नाबूत कर दिया आपकी टीम को You have to doff your hand कई अगर कमाल की स्ट्राइकिंग देखी आज हमने इस बल्ले बास के बल्ले से और इसमें कोई शक नहीं कि मैंनो दो मैच का खिताब इनकी जोली में आज वेदर फोरकास्ट उतनी अच्छी नहीं है लेकिन टीम्स का मौराल बहुत बढ़िया है संघर्ष के लिए तयार है दोनों टीम्स बल्ले बासों के लिए कठिन चुना तर्शोकों से खचा खच भरा हुआ ये मैदान टॉस टॉस जीत के फील्डी का फैसला सही फैसला क्योंकि ये पिछ मैच के दौरान ज्यादा बदलने वाली है नहीं प्लीस पर आये है नहीं बल् कि अजय समय है भाव के बाव के लिए थी जाद से नहीं है प्लीस बल्लीज के लिए करें वाली है ये जान टॉस जड़ाँ जड़ा झाद ये ये वाली है ये सुना घप खचाज, आट ये पटक् जए सबस्टे समय है इट सैंस्टने टॉस बल्सक्टने जादारा से आदार झाल झाल बढ़िया जज्जमेंट, तेज रनिंग, बढ़िया रंग भटोरा बल्ले बाजों ने पूरी तरह से छका दिया है बल्ले बाज को सही ठिकाने पर गेन, बल्ले बाज खामोश फिल्डर की अच्छी एफट और बढ़िया थ्रोगी ये गेंद गई है दूर, पोसो दूर देकर जाएगी छेरान या कमाल का शॉट है ये बाजू ए खोल दी अमपायर ने वाइड का किया है इशारा, ये गेंद गई बहुत दूर, कोसो दूर और देकर गई है वाइड के चार रन विपक्षी टीम को बढ़िया ड्राइव लेकिन फील्डर मौजूद, कोई रन नहीं बल्ले बाजी की टेक्स्ट्बुक नहीं लिख रहे हैं ये जनाब जबरदस शेत्र रक्षन, आज हमने देखा है कि कुछ कमाल कैथलीट्स मैदान पर एक और बढ़िया गेंद, एक बार फिर रन नहीं, ये बात तो तैह है कि आज गेंद बाज प्रविलियन मुस्कुराते हुए जाएंगे नई गेंद आज पूछेगी कुछ कठिन सवाल लेक्स्पिनर को थमाई गई है अब गेंद हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया, बढ़िया रनिंग बिट्वीन दविकेट्स दो-दो हाथ करने की मंच्छा से आए है मैदान पर दुक्य के साथ किया है आरम याउट करार दिया है अमपायर ने, फैक्समन को बिल्कुल सहमती नहीं है अमपायर के इस डिसीजन से तो चल पड़े है तीसरे अमपायर की तरफ अब यह चुनौती दे रहे हैं अमपायर के डिसीजन को सही लाइन अंदर की तरफ तेजी से गे जाके लगी पैट्स पर अगर विकेट के बिल्कुल सामने तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैने ऐसे बल्ले के साथ, गेंद के साथ, कम्प्लीट ओल राउंड पर्फॉर्मेंस, मैंन अदर मैच के हखदा अजर जय हैं पर्फॉर्मेंस, मैंने और क्प्लीट के साथ, कर दो दोवर्मेंस, मैंने मैंने हैं तेजी से अटारिए बादल हैं तो जरूर आसमान में लेकिन इतने नहीं कि खेल में खलल डाल सकें उमीद यही है कि मज़दार खेल होगा आज पिछ एक दम भूरी है कप्तान तयार है कॉल के लिए He goes for tails And heads it is बल्ले बाजी का है निर ने पिछ भी बल्ले बाजो के लिए है अनुकू अपनी विकेट नहीं गवानी है यहाँ कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया अजरे बना है यहाँ फाँ है यहाँ है Wars यहाँ है यहाँ यहाँ है अजरे बना के कि सफफ़ाइब के कि आप है अजरे विकेट फ्लेशश थे चुलाया चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बास दोनों खिलाडियों की बीच में अच्छा ताल मेल अच्छी साजेदारी पनप रही है फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो पचास रंड की साजेदारी लेकिन पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त चीते को बीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बास इस बॉल को रोकना मुश्किली नहीं नामुम्किन है मेरे दोस्त और इस चौके के साथ वो बाउंडरीज का अकाल हुआ समा अब ये बात तो तह है कि इनके कोच ने नहीं सिखाया होगा इनको ये शोट अज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्ले बास को क्योंकि रन आसानी से ये फील्डर देगा नहीं एक्सलेंट इनिंग्स इस नंबर पर बैटिंग करते हुए देखते नहीं है हम इनको समय है स्पिन के इंट्रोड़क्शन का शुरुवात कर रहे हैं और स्पिनर के साथ थोड़ा नाजुक हातों से खेला ओन साइट की दिशा में और कितना आसान बना देते हैं ये बैटिंग्स फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो दो दो हाथ करने की मंशा से आए हैं मैदान पर दुक्के के साथ किया है आरम अन साइट की दिशा में फ्लिक किया रन बटोरे हलका सा शफल किया और गेंद को लेक्स साइड पे भेजा फील्डर का बढ़िया थ्रो एक दम्स टम्स के उपर बून बून से गागर भरता है सिंगल के साथ रन अपने पेस और अग्रेशन के लिए जाने जाते हैं ये गेंद बाज लेकिन क्या आज विकेट चटका सकते हैं भड़िया फुट वर्क कलाईयों की कलाकारी फ्लिक बैट्समेंट चकमा खा गए हैं लेकिन अंपायर मुस्तैद नॉट आउट का फैसलर अच्छा शॉट अच्छी जज्ज्मेंट दो रन का इजाफा स्कोर बोर्ड मैसिव हिट जबर्दस शॉट है ये वाव क्या ड्राइव है ये जबर्दस शॉट दो चक्के लगातार्स दुग नामजाग्शा ये इतनी अद्बूर्ट कैच पकड़ी जाएगी ऐसा सोच अच्छा नहीं था बल्लेबाज ने बढ़िया पकड़ा कैच नेल बाइटिंग मुकाबला था तोनों ही टीम्स में की बहुत सारी जद्दो जहर है रंक में एक टीम को मिली जीत और उनको है बहुत सारी बढ़ाई ऐसा लगा एक समय की आसान सी जीत मिलेगी टीम गेंद के साथ मैच को लपका इसे कहते हैं प्रू आल राउंड पर्फॉर्मेंस मैंनो दे मैच इनीगो मिलेगा झाल